मात्र ये दो चीज़ें आज से ही खाना शुरू कर दीजिए, यकीन मानिए आपके सूखे पड़े घुटनों में फिर से जान आएगी, कटकट की आवाज़ दूर हो जाएगी। घुटनों के बीच में अगर गैप आ गया है तो वो समस्या दूर होगी। जोड़ों में किसी भी तरह का दर्द है, मांसपेशियों का कैसा भी दर्द है, गठिया की समस्या है, खून की खराबी की दिक्कत है, जोड़ों में दर्द होने के साथ साथ अपच, गैस, एसिडिटी का भी प्रॉब्लम है तो इसमें भी आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको बेहद पसंद आएगी। अच्छी लगे तो लाइक करना और इसे सभी के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आज का ये नुस्खा बेहद ही कमाल का है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एक ऐसी औषधि के बारे में जिसे आप दो चीज़ों से बनाकर तैयार करेंगे, यानी कि दो तरीके से आपने इसको लेना है और ये आपके शरीर को हर तरीके से फ़ायदा देगा। किसी भी तरह का दर्द हो उसमें आपको लाभ मिलेगा। तो आज हम बात कर रहे हैं गोंद स्याह के बारे में। इसके फ़ायदे बताने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि गोंद क्या होता है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि गोंद क्या होता है, कैसे बनता है। गोंद देखिए, आपने देखा होगा कोई भी बड़ा पेड़ होता है, जैसे आम का पेड़ है, बबूल का पेड़ है, कीकर होती है, बहुत सारे ऐसे पेड़ होते हैं जिसमें तने में से जो है थोड़ा सा रस निकलता है और रस जो है उसी जगह पर जब सूख जाता है वो सूखा हार्ड के फॉर्म में आ जाता है, जिसे आप हाथ से या किसी लकड़ी की मदद से या चाकू की मदद से निकाल सकते हैं। उसी हिस्से को गोंद बोला जाता है, यानी कि तने से निकलने वाला जो रस धीरे धीरे करके वहाँ सूख जाता है उसे गोंद कहा जाता है। हम जिस गोंद की बात कर रहे हैं उसे गोंद स्याह या काला गोंद कहा जाता है। ये एक आबनूस का पेड़ होता है जिससे ये मिलता है और ये बहुत रेयर होता है, इसलिए काफ़ी महंगा भी मिलता है। पर अगर इसके बेनिफिट्स की बात करें तो ये आपके शरीर को कई सारे लाभ देता है। सबसे पहला फ़ायदा होता है अगर आपको जोड़ों में किसी तरह की सूजन है और सबसे ज़्यादा दिक्कत अगर घुटनों से जुड़ी हुई या कमर दर्द से जुड़ी हुई है तो उसके लिए आपको काफ़ी लाभ देता है। कमर का दर्द किसी भी तरह का हो, साइटिका की प्रॉब्लम हो या फिर स्लिप डिस्क का दिक्कत हो या फिर जो कमर के नीचे टेल बोन में दर्द रहता है उसमें भी आपको प्रॉब्लम हो, उन सारी समस्याओं में ये लाभ देता है। घुटनों की सूजन, गैप आना, कटकट की आवाज़ आना, उठने बैठने में तकलीफ होना, उसमें भी आपको काफ़ी लाभ देता है। अब आप कहेंगे कि गोंद स्याह हमें कहाँ से मिलेगा, तो ये आपको किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर या ऑनलाइन स्टोर से मिल जाता है। पर आपको बता दूं इसमें नकली बहुत आता है, असली की पहचान करना आपका काम है। मैं यहाँ पर आपको इमेज लगाकर दिखा रही हूँ जिससे आप असली और नकली की पहचान कर सकते हैं कि असली कैसा दिखता है, नकली कैसा दिखता है। बहुत ज़्यादा चमकदार जो होगा ना वो गोंद नहीं होता है, ये हल्का सा कोयले के जैसा होता है, सख्त काले रंग का होता है, छोटे छोटे टुकड़ों में आपको मिलता है, यही गोंद है। बहुत ज़्यादा चिकना और चमकदार जो होता है वो गोंद नहीं होता है। तो इसकी पहचान आप आसानी से कर सकते हैं।
इसके प्राइस का कोई फिक्स नहीं है, मैं आपको नहीं बता सकती हूँ। ऑनलाइन स्टोर पर अलग मिलता है, आप किसी आयुर्वेदिक स्टोर से लेंगे तो अलग अलग रेट्स हैं इसके, लेकिन हाँ थोड़ा कॉस्टली आता है, लेकिन दवाइयों से फिर भी सस्ता आप कह सकते हैं इसको, क्योंकि ये लंबे टाइम के लिए काम करता है, आपकी बीमारी की जड़ पर काम करता है। दूसरी जो चीज़ है वो है जैतून नमक। ये भी आपको किसी ऑनलाइन स्टोर या आयुर्वेदिक स्टोर से मिल जाएगी। ये भी जोड़ों के दर्द और अपच, गैस, एसिडिटी के लिए बहुत अच्छी होती है। जैतून नमक जो होता है ये आपके शरीर से एक्स्ट्रा पानी को कम करता है, जो शरीर में ब्लॉटिंग होती है ना उसको कम करने का काम करता है। और जिन्हें भी गैस की समस्या बहुत ज़्यादा रहती है उनके लिए जैतून के नमक का इस्तेमाल करना बेहद फ़ायदेमंद होता है। तो इन दोनों चीज़ों का आपने इस्तेमाल करना है। चलिए अब समझते हैं इस्तेमाल कैसे करना है। देखिए, Gond siyah को आप अपने घर पर लाइए, इसको खरल में कूटिए, कूट कर छेद कर पाउडर बना लीजिए। थोड़ी मेहनत लगेगी क्योंकि बहुत हार्ड होता है। पाउडर बनाने के बाद आपने जैतून नमक भी लेना है। जो आपने Gond siyah पीस कर तैयार किया है इसे कांच की शीशी में भर के रख लीजिएगा। साथ में आपने नमक जैतून का भी इस्तेमाल करना है। जैतून नमक कहें या नमक जैतून कहें, एक ही बात है। तो इसका भी आपने इस्तेमाल करना है। करना कैसे है, यहाँ पर आपने मात्र एक चुटकी तो लेना है Gond siyah. इसे आप कैसे ले सकते हैं, इसे आप दूध के साथ ले सकते हैं, पहला तरीका है। अगर दूध के साथ नहीं लेना है तो पानी के साथ भी ले सकते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, थोड़ा सा Gond siyah या तो शहद में मिला करके आप ले लीजिए, ऊपर से गुनगुना पानी पीना है आपने। उस पानी के अंदर आपने दो चुटकी नमक जैतून मिलाना है। या फिर दूसरा तरीका है कि आप इसे शहद के साथ ले लीजिए, ऊपर से थोड़ा सा नमक जैतून वाला पानी पंद्रह से बीस मिनट के बाद पी लीजिएगा। ये है तरीका है। इसको आपने रात को लेना है, इस बात का ध्यान रखें। या फिर सुबह के समय में अगर लेना चाहते हैं तो भी ले सकते हैं, ये आप पर डिपेंड करता है। दिन में दो बार भी ले सकते हैं, यानी कि एक चुटकी सुबह एक चुटकी शाम को भी ले सकते हैं अगर समस्या बहुत ज़्यादा है आपको, ये लंबे समय से दर्द की दिक्कत है। नहीं तो फिर रात के समय में लें, खाना खाने से लगभग दो या तीन घंटे के बाद और सोने से एक घंटा पहले। अगर दूध के साथ ले रहे हैं तो एक बात का ध्यान रखें, देखिए पहले आपने जो है Gond siyah को दूध के साथ ले लेना है, उसके कम से कम एक घंटे के बाद आपने जैतून नमक को लेना है पानी के साथ। दूध के साथ अगर ले रहे हैं तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और अगर पानी के साथ ले रहे हैं तो पहले आप जो है अपने Gond siyah को ले लीजिए, उसके ऊपर से आप जो है जैतून नमक को पानी में डाल करके इसको ऊपर से पी लीजिए। इस तरीके से आप ले सकते हैं, लेकिन दूध के साथ इसको इस्तेमाल नहीं करना है, यानी कि नमक जैतून को, इस बात का ध्यान रखें। तो आप अपनी सहूलियत के हिसाब से दिन में दो बार एक बार ले सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगता है। वैसे रात को लेंगे तो आपको फ़ायदा ज़्यादा करता है। अब आपको बता दूं, कुछ लोग कहेंगे इसकी तासीर गर्म होती है, हमें सूट नहीं करता है, तो बिल्कुल इसकी तासीर गर्म होती है, इसीलिए इसको लेने का सही समय होता है नवंबर, दिसंबर और जनवरी, यानी कि पूरे साल में तीन महीने आप ले लीजिए, आपको बहुत आराम मिलेगी। पूरे साल के लिए आप कह सकते हैं आपकी बॉडी दर्द से फ्री हो जाएगी, बिल्कुल मांसपेशियों का, जोड़ों का दर्द आपको नहीं रहेगा। तो इसलिए सबसे सही समय है नवंबर, दिसंबर और जनवरी।
अगर आपकी समस्या ज़्यादा है तो आप थोड़ी-थोड़ी मात्रा में रात को लेना शुरू करें, क्योंकि रात का जो समय होता है वो कफ की प्रकृति को बढ़ाने वाला होता है। रात्रि में, सुबह के समय में कफ बढ़ा रहता है, तो ऐसे में पित्त की दिक्कत या गर्मी की दिक्कत आपको नहीं करेगा। पर अगर करता है तो आप तुरंत इसको बंद कर दें और सर्दियों के मौसम में लें। तो उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करें और इसे सभी के साथ शेयर करें और इसे कम से कम तीन महीने तक ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा बेहतर रिजल्ट के लिए। हालांकि फ़र्क तो आपको पंद्रह दिनों में दिख जाएगा, लेकिन कम से कम तीन महीने तक ज़रूर इस्तेमाल करें। और अगर आपकी कोई सर्जरी हुई है, कोई लंबे समय से दवाइयाँ ले रही हैं, तो पहले अपने डॉक्टर की सलाह लें। चलिए फिर मिलेंगे आपको, तब तक अपना खूब ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.